हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Masale Ka Swad में। आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटा आलू कचालू चाट, जिसे आलू चाट भी बोलते हैं, कचालू भी बोलते हैं, आलू कचालू भी बोलते हैं। और इसकी खास बात यह है, ये खाने में जितनी tasty लगती है, बनाना उसे इतना ही आसान है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए ये चार उबले हुए आलू ले लिया है, उसका छिलका हटा लेंगे। इसकी खास बात यह है कि इसमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, बस दो चार चीज़ों से ही ये चाट बन के तैयार हो जाती है और वो भी एकदम झटपट बन जाती है। तो यहाँ हमने सारे आलू को छील लिया है। अब हम इसे स्लाइस में ऐसे कट करेंगे। यहाँ हमें ये ध्यान रखना है कि आलू ज़्यादा टूटे नहीं, इसे अच्छे से स्लाइस कर लें। आलू को उबालते समय ध्यान रखें, ओवर कुक नहीं होना चाहिए, नहीं तो आलू के स्लाइस अच्छे नहीं कटेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें फ्रेंड्स, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और जो हमारे चैनल पर नए हैं उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ हमने सारे आलू का स्लाइस कर लिया है और एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक बारीक काट लिया है। और थोड़ी सी धनिया पत्ती लिया है, उसे भी बारीक बारीक काट लेंगे। और ये इमली के थोड़े से पल्प हैं जिसे आधा घंटा पहले थोड़ी सी पानी में भिगो करके रख दिया था, तो ये अच्छी तरीके से फूल गए हैं। तो इसे हाथों से ऐसे मैश कर लेंगे। अब हम एक एक करके सारी चीज़ों को डालेंगे आलू में। तो सबसे पहले हमने डाला है कटी हुई प्याज, फिर डाला है आधा चम्मच ये भुना जीरा पाउडर है, पर इसे कई मसालों को मिला करके बनाया गया है। इसकी रेसिपी हमारे शॉर्ट्स वीडियो में अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। नहीं तो आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा, हम इसकी रेसिपी आप सबके साथ ज़रूर लेकर के आएंगे फुल वीडियो में। ये थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर है, एक चौथाई चम्मच। आप लाल मिर्च अपने taste के अकॉर्डिंग डालें। ये हमारे भुने जीरे पाउडर में भी मिर्च है, इसीलिए हमने कम डाला है। और लाल मिर्च पाउडर की जगह आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। और ये आधी चम्मच काला नमक डाल दिया हमने। और अब डालेंगे इमली का पल्प, जिसे मसल करके मैंने रखा हुआ था। तो इमली का जूस ऐसे निकाल करके डाल देंगे। खट्टा आप अपने taste के अकॉर्डिंग डालें।
अगर आप चाहें तो इमली के रस की जगह नींबू का रस यूज कर सकते हैं या आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, पर इमली के रस में जो taste होती है वो कहीं आपको और नहीं मिलेगी। पर अगर नहीं है तो आप नींबू का रस यूज कर सकते हैं। फिर हमने डाला है थोड़ा सा सफ़ेद नमक taste के अनुसार। अब हमें इसे धीरे धीरे अच्छे से मिलाना है ताकि हमारा आलू का जो स्लाइस है उसे टूटने से भी बचाना है और सारे जो मसाले हैं उसे अच्छे से मिक्स भी करना है। यहाँ हमें इमली का रस थोड़ा कम लग रहा था तो हमने थोड़ा इमली का रस और डाल करके इसे अच्छे से मिला लिया है। अब लास्ट में हम डालेंगे इसमें कटी हुई धनिया पत्ती। इससे खुशबू भी अच्छी आती है और कलरफुल भी हो जाएगी हमारी चाट। अब हम इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। देखिए, देख के ही कितना अच्छा दिख रहा है चाट, एकदम मुंह में पानी आने लगा है ना, बहुत ही चटपटा, बहुत tasty. और अब हमने ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी भुना जीरा पाउडर डाल दिया है। इससे हमारी चाट और भी ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाती है और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो बन के तैयार है हमारी चटपटी आलू कचालू चाट। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपना अनुभव हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स को, अपने फैमिली को, अपने रिलेटिव्स को भी शेयर करें। मिलते हैं एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।